प्योर 22 कैरेट में गोल्ड की ज्वेलरी जिसमें आपको नेकलेसेस पेंडेंट सेट के डिज़ाइन में एक्सप्लोर करवाने वाली हूँ। Neha Vlogs के चैनल पे हैं तो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि मैं आपके साथ बहुत ही लाइट वेट ज्वेलरी शेयर करने वाली हूँ जो आपको सबको बहुत ही पसंद आएगी। एंड आप देख सकते हैं हाईलाइट्स और थंबनेल के अंदर जो भी मैंने आपके साथ डिज़ाइन शेयर करे हैं। सबसे पहले हमारी गोल्ड की चेन है जिसका वेट ओनली 5.7 ग्राम होगा और 42,000 की रेंज में आपको चेन मिल जाएगी। <clears throat> अगर आपके पास पेंडेंट वगैरह है तो आप इसमें पेंडेंट भी वेयर कर सकते हैं, जिससे लुक की चेन की लुक बिल्कुल चेंज हो जाएगी। एंड इसके अंदर आपको अगर ज़्यादा वेट की चेन चाहिए तो आपको वो भी डिज़ाइन मिल जाएगा, अगर इससे कम वेट में चाहिए तो वो भी आपको मिल जाएगा। मिनिमम जो वेट रहता है साढ़े तीन ग्राम। इसके साथ आपको मैं मैचिंग कुछ पेंडेंट के डिज़ाइन दिखा देती हूँ जो कि काफ़ी कम ग्रामेज में आपको मिलने वाले हैं। जैसे कि ये जो पेंडेंट है ओनली वन ग्राम में है, जिसकी वैल्यू सेवन थाउजेंड होगी आज के रेट के अकॉर्डिंग। और ये वाला जो पेंडेंट है आपको 22 कैरेट में मिलने वाला है। आप देख सकते हैं इसके साथ जो चेन है इसका लुक बहुत ही अच्छा आ रहा है। तो ऐसे बहुत सारे डिज़ाइन आपको मिलने वाले हैं। नेक्स्ट वन, जैसे कि मटर माला चेन होती है उसी में आपको एक तुलसी चेन मिलने वाली है। एंड आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है और इजी टू वेयर रहेगा। लॉन्ग चेन के अंदर ये डिज़ाइन आपको मिलेगा जिसका वेट है 15.4 ग्राम और वन लाख ट्वेल्व थाउजेंड इसकी अप्रॉक्स वैल्यू होगी। गाइज ये इजी टू वेयर है, इसमें आपको मेरे को मेरे को नहीं लगता कि आपको बार बार इसका लॉक ओपन करना पड़ेगा निकालने के लिए और पहनने के लिए। तो आप इसको ऐसे ही वेयर कर सकती हैं, बहुत अच्छा लुक आएगा पहनने के बाद तो। एंड साड़ीज़ वगैरह के साथ तो ये काफ़ी अच्छी लुक देगा। गाइस झुमका आपको मैं हमेशा कुछ डिफरेंट पैटर्न के साथ ही दिखाना चाहती हूँ, क्योंकि झुमका तो जितना दिखाया जाए उतना ही कम रहता है, बट बिल्कुल लेटेस्ट ट्रेंडिंग आर्टिकल है ये वाला और इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। 8.6 ग्राम में ये झुमका रहेगा जिसकी अप्रॉक्स वैल्यू रहेगी 64,000। और आप देख सकते हैं ये येलो गोल्ड में भी नहीं है, एंटीक में भी नहीं है, बहुत ही अच्छा कलर कॉम्बिनेशन है इसका एंड बहुत ही प्यारा लग रहा है 22 कैरेट में। अगर डेली रूटीन में पहनने के लिए आपको गोल्ड स्टड इयररिंग चाहिए तो आप ये ले सकते हैं, जो कि पूरा मैट पॉलिश के साथ है। इसका डिज़ाइन फ्लावर लुक में डिज़ाइन आपको मिलेगा और पहना हुआ बहुत ही अच्छा लुक आता है। 3.4 ग्राम इसका वेट है जिसकी वैल्यू होगी 25,000।
और ये भी झुमका आप, ये भी स्टड earrings आपको 22 कैरेट में ही मिलेगा। अगर कुछ आप इनेमलिंग वर्क वाले इयरिंग देखते हैं जिसका लुक बिग टाइप के अंदर हो और बहुत ही अच्छे डिज़ाइन में हो, तो ये वाला डिज़ाइन तो मुझे बहुत ही सुंदर लगा था। और इसका वेट देख सकते हैं ओनली 7.5 ग्राम है, जिसकी वैल्यू होगी 56,000। जो भी मैं आपके साथ प्राइस शेयर कर रही हूँ वो सभी मेकिंग जीएसटी इंक्लूड रहेंगे। गाइस नेक्स्ट वाला जो नेकलेस है ना, एंड मैंने जब इसको देखकर वेट का आइडिया लगाया था कि ये वाला जो सेट है ग्लास कुंदन के साथ लोटस वर्क के साथ, ये होगा 50-60 ग्राम का तो होगा। एंड आपको भी देखने में लग रहा होगा, बट ओनली इसका जो वेट है ना 27 ग्राम और 2,17,000 इसकी वैल्यू होगी। क्योंकि Tanishq में सबसे अच्छी बात यह है कि आपको सिर्फ गोल्ड गोल्ड का प्राइस ही लगाया जाता है, बाकी जो ग्लास कुंदन होगा उसका अलग से रहता है। ये आप देख सकते हैं टोटल वेट इसका 78 ग्राम है और वो नेकलेस 18 कैरेट में होगा। अगर कुछ आपको चांद वाली झुमका के साथ नेकलेस चाहिए तो ये आप देख सकते हैं। इसमें तीन चीज़ें मुझे बहुत प्यारी लगी। एक तो इसका इनामलिंग वर्क का कलर कॉम्बिनेशन, सेकेंडली चीज़ इसका जो चेन का नीचे से डिज़ाइन है ना वो बहुत गॉर्जियस लगा मुझे। टोटल इसका जो वेट रहेगा 55.2 ग्राम और 4,14,000 इसकी अप्रॉक्स वैल्यू होगी। बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है। देखो जो डिज़ाइन होते हैं ना उसका जो रियल लुक है ना वो पहनने के बाद ही आता है। सो, ये वाला ना जरकन के अंदर है। जरकन की काफ़ी डिमांड थी, बट वैसे तो Tanishq जरकन डील नहीं करता है, तो आप सबकी काफ़ी रिक्वेस्ट थी तो मुझे एक दो कलेक्शन मिला तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपके साथ शेयर करूं। तो ये पेंडेंट सेट है, इसके साइडों में जो आपको स्टोन दिख रहा है ना वो पूरा जरकन है, जरकन स्टोन है। और 8.5 ग्राम इसका वेट रहेगा, जिसकी वैल्यू 67,400 होगी। बट क्यूट बहुत लग रहा है ये वाला पेंडेंट सेट। चेन के साथ डालने के बाद इसका प्रॉपर लुक आएगा। अगर मेंस का कड़ा आप देख रहे हैं कुछ लाइट वेट में, इससे ऊपर भी आपको मिल जाएगा 3 तोले के, 4 तोले के अराउंड। बट ये वाला जो कड़ा है ये 28.4 ग्राम में था, जिसकी वैल्यू 2,13,000 होगी। एंड इसका जो साइज रहेगा गाइस 2.8 है आई थिंक, हाँ 2.8, और ये प्योर 22 कैरेट में कड़ा है। नेक्स्ट मैं आपको दिखा देती हूँ गोल्ड की बैंगल, एंड ये लाइट वेट में है बहुत ही ज़्यादा, बट इसमें जो सेंटर में डिज़ाइन है ना वो बहुत ही ज़्यादा प्यारा है।
आप दोनों हाथों में एक एक भी कैरी कर सकते हैं, बाकी आपकी अपनी चॉइस है। 23.8 ग्राम की ये बैंगल है, बिल्कुल दोनों बैंगल एंड जिसकी कॉस्ट बनती है वन लाख सेवेंटी एट थाउजेंड और ये भी आपको प्योर 22 कैरेट में ही मिलने वाली है। बैंगल का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, ये इसका प्रोडक्ट कोड है, इसकी हेल्प से आप कभी भी परचेज कर सकते हैं। 2.4 इसका साइज। वेडिंग सीजन स्टार्ट हो चुके हैं तो वेडिंग सीजन में कुछ लेने देने के लिए रिंग की काफ़ी डिमांड रहती है। एंड आप देख सकते हैं ये ओनली 2.8 ग्राम की रिंग है जिसकी अप्रॉक्स वैल्यू 21,000 होगी। इसमें पूरे हार्ट हैं छोटे-छोटे से, जिसमें एक रोडियम पॉलिश वाला हार्ट है, एक फिलीगरी वाला हार्ट है और एक ग्लोसी पॉलिश वाला। बट ये वाली रिंग प्योर 22 कैरेट में ही रहेगी। और डायमंड की रिंग भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये डायमंड की रिंग रहने वाली है, बहुत ही सुंदर, और इसकी जो अप्रॉक्स प्राइस है ओनली 27,000। मेन जो इसमें वैल्यू होती है ना व्यूअर्स, वो डायमंड की होती है और tanishq का जो डायमंड है वो हमेशा अप्रिशिएट होता है। जो भी हमारे व्यूअर्स वीडियो को देख रहे हैं एंड उन्होंने अगर 2 साल पहले डायमंड का कुछ भी परचेज किया हो तो आप उसकी एक बार ज़रूर वैल्यू लगवा के जाना, आपको बिलीव होगा कि डेफिनेटली tanishq के जो डायमंड है उसकी वैल्यू बढ़ती है बिल्कुल। तो मैंने इसको पहन कर देखा था, पहनने के बाद लुक इसका बहुत ही अच्छा था। और एक ये वाला पहली बार आया है डायमंड के साथ, साइड में पूरा मैट पॉलिश के साथ डिज़ाइन। मुझे ऐसा लग रहा है कि I think इसमें लीफ पैटर्न है, बट नहीं, एंड बहुत सुंदर पैटर्न है एंड समझ नहीं आ रहा कौन सा पैटर्न है ये, बट बहुत अच्छा लग रहा है 28,000 की रेंज में। एंड आप मुझे कमेंट करके बताना कि जो भी मैं ज्वेलरी दिखाती हूँ उसमें अगर आपको रिंग के डिज़ाइन कैसे देखना पसंद है, अगर हैवी वाले देखना तो हैवी वाला भी दिखा दूंगी। और वीडियो कैसे लगी?